नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। सजा बन जाती है गुजरे वक्त की निशानियां, न जाने मतलब के लिए क्यों मेहरबान होते हैं लोग। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज की डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी बधाइयां हो और शुभकामनाएं हो। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। अगर आप निरंतर कोशिश करोगे तो आप अपनी जिद को पूरा कर पाएंगे। सफलता मिलती नहीं, हासिल करनी पड़ती है। हमें जो भी मिला है भाग्य से ज्यादा ही मिला है। अगर पांव में जूते नहीं हैं तो अफसोस मत कीजिए, क्योंकि दुनिया में कईयों के पास पांव भी नहीं है। गुड लक को मानो, बैड लक जैसा कुछ नहीं है। जो होता है अच्छे के लिए होता है। कोई भी कर्म करो तो एक बात हमेशा ध्यान में रखो कि भगवान हमेशा ऑनलाइन रहता है। सब्र और संतोष की परिभाषा तो कोई पंछियों से सीखे। शाम को जब वो वापस घोंसले में जाते हैं तो अगले दिन के लिए चोंच में एक भी दाना नहीं होता। जब वक्त बदलता है तो बाजी नहीं, जिंदगी पलट जाती है। वो मेहनती नहीं जो किस्मत से शिकवा करते हैं, उगने वाले पत्थर का सीना चीर के उग जाते हैं। अगर आप अपने आप में विश्वास रखते हो तो कामयाबी को रोकना नामुमकिन है। आज कांच की तरह सबको चुभते हैं, जिस दिन आईना बन गए सारा जमाना देखेगा। आपके लिए काम वो बड़ा खास करते हैं जो आपकी पीठ के पीछे बकवास करते हैं। मेहनत जारी है, जल्द ही आगे आएंगे, दुनिया देखती रह जाएगी, ऐसा नाम कमाएंगे। भगवान हमसे जो भी लेते हैं उसे हमेशा दोगुना वापस करते हैं। आपको जो भी पल मिले हैं उनके लिए भगवान का शुक्रिया अदा करें। कर्म अच्छे करोगे तो किस्मत भी दासी है, नियत अच्छी होगी तो घर पर ही मथुरा काशी है। जब कोई आपका हाथ और साथ दोनों छोड़ जाता है तो भगवान आपकी उंगली पकड़ने के लिए किसी ना किसी को जरूर भेजता है। अरे चिंता मत करो, क्योंकि जिसने तुम्हें इस दुनिया में भेजा है उसे आपकी ज्यादा चिंता है। जिसके ऊपर भगवान का हाथ है उसे कोई दुख कैसे हो सकता है। अगर मांगना ही है तो ऊपर वाले का सहारा मांगो जो बुरे वक्त में साथ देता है। लोग तो रंग बदलते हैं और ऊपर वाला वक्त बदलता है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए शुभ रंग रहने वाला है लाल और शुभ अंक रहेगा इस बार दो। तो आज का जो दिन है कई मायनों में बहुत ही बढ़िया रहने वाला है आपके लिए। काम में बहुत ही सफलताएं मिलने वाली हैं, सितारे जो हैं आपके पक्ष में रहेंगे। और हाँ, लंबे समय से चल आ रहे कोई प्रोजेक्ट में आपको जो है संपन्नता मिलेगी। आपके जो प्रोजेक्ट है, काम है, वो पूर्ण रूप से कंप्लीट होते नजर आएंगे।
आज बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। ज़िंदगी का नाम ही है सीखना, तो सीखते रहिएगा। लेकिन अपने काम को अपने पर्सनल लाइफ की समस्याओं से भागने का ज़रिया ना बनाइए। जो भी परेशानी हो उसका डट कर सामना कीजिएगा। जल्द ही जो परिस्थितियां हैं वो सामान्य होती दिख रही हैं। आने वाले दिनों में आपको इसका रिजल्ट देखने को मिल सकता है। सितारे कहते हैं कि जो लोग सिंगल्स हैं वो जो हैं, अगर आप थोड़ी सी और मेहनत करेंगे तो यकीन मानिए आपको अपना हमसफ़र मिल सकता है जैसा कि आप चाहते हैं। इसी के साथ ही आज किसी पुरानी समस्याओं का हल भी निकलने की संभावना बनी हुई है। साथ ही रचनात्मक और सृजनात्मक कार्यों में विशेष रुचि बनेगी। परिवार के बड़े बुजुर्गों के प्रति सेवा का भाव रखें और हाँ, उनके मार्गदर्शन में काम करें। जोखिम भरे कार्यों से दूर रहिएगा क्योंकि इसमें नुकसान होने की संभावना बन रही है। नज़दीकी रिश्तेदारों से भी किसी प्रकार की वाद विवाद की स्थितियां बनती दिख रही हैं। किसी की मध्यस्थता द्वारा सुलझाने का प्रयास अवश्य कीजिएगा। इसी के साथ ही जो है आज का दिन है जो आपके काम जो है वो पूरे होते भी नजर आएंगे। अगर कोई प्रॉपर्टी वगैरह खरीदने के बारे में आप सोच विचार कर रहे हैं तो अगर आप उससे पहले जांच पड़ताल करते हैं तो बहुत बढ़िया रहेगा। इसी के साथ ही आज आपके काम समय से पूरे होते नजर आएंगे। अगर कोई प्रॉपर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो अच्छी तरह से जांच पड़ताल कर लीजिएगा, तभी फैसला लीजिए। आज किसी सज्जन से मिलने का मौका मिलेगा जिससे कि आपके जो विचार हैं उनमें पॉजिटिविटी बढ़ती नजर आएगी, काफ़ी हद तक बदलाव होता दिखेगा। आज का दिन मन में कुछ चिंताएं भी बनी हुई हैं जिस कारण आपके काम में फोकस की कमी नजर आएगी। किसी की बात को लेकर दिल पर मत लगाइएगा, अपने आप पर पूरा यकीन रखिएगा। आजकल आपका ध्यान जो है अपनी कार्य क्षमता पर, पर्सनालिटी को निखारने में लगा हुआ है। आप चाहते हैं कि जो खुद की जो लुक्स है वो थोड़ी अच्छी हो, ज़रा आजकल के स्टाइल की मॉडर्न लुक हो, जिससे आपका जो है सेल्फ कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। अपने कार्य को शांतिपूर्ण ढंग से निपटाने में आज सक्षम भी रहेंगे। कुछ लाभदायक यात्राओं के भी योग नजर आ रहे हैं। पड़ोसियों से किसी प्रकार की कहा सुनी हो सकती है। क्रोध व आवेश में आकर आप ऐसा कदम मत उठाइए, काबू में रखिए। घर से रिलेटेड कोई जो है बदलाव आप कर सकते हैं, यानी कि आप अपना घर बदलने के बारे में सोच विचार कर सकते हैं। तो आज अगर इस पर विचार विमर्श करते हैं तो बढ़िया रहेगा। जल्दी ही आप जो है नया घर अपने लिए तलाश कर सकते हैं, कामयाबी हासिल होगी। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर के बारे में। तो बिजनेस और करियर कहता है कि मशीनरी आदि से रिलेटेड कामों में बहुत ही ज़्यादा सावधानी बरतनी होगी, क्योंकि किसी प्रकार का नुकसान होने की संभावना आपके सितारे आज कह रहे हैं, ऐसे योग बन रहे हैं।
नौकरी कर रहे लोगों का आज टारगेट पूरा हो सकता है, जिसकी वजह से है बॉस की जो है आपको बहुत ही प्रशंसा मिल सकती है सुनने को। पदोन्नति मिल सकती है, आपका मान प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी, आपको सराहा जा सकता है। किसी की निंदा से प्रभावित मत होइएगा, आपकी योग्यता और आपकी मेहनत में कोई कमी नहीं है। अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है बरकरार रखिए, बना कर रखिएगा। बस ये मत सोचिएगा कि अगला क्या कहता है क्या नहीं कहता, इससे आपको कोई भी फर्क नहीं पड़ना चाहिए। व्यवसायिक क्षेत्र में आज हिम्मत और आत्मविश्वास द्वारा आप जो है कई सारे रुके हुए कामों को कंप्लीट करने में समर्थ रहेंगे। अपना पूरा फोकस, ध्यान मार्केटिंग और अपने प्रोडक्ट्स के प्रमोशन पर लगाइएगा कि किस तरह से आपको प्रमोशन करना है, क्या-क्या चीज़ें जो है शो करनी है। नौकरी पेशे व्यक्ति अपने पेपर वर्क से सावधानी रखनी होगी। किसी भी प्रकार का गलत जो पेपर पर आप सिग्नेचर मत कीजिएगा, हर चीज़ को सोच समझ कर पढ़कर ही साइन कीजिएगा। आपका कौशल, आपका टैलेंट जो है आपको काफ़ी हद तक आगे ले जा सकता है। इस बीच में जो है आपका जो जीवन साथी है इसमें बहुत ही अहम भूमिका निभा सकता है। इसके लिए अपने काम को तैयार रखिएगा, खूब मेहनत कीजिए, सफलता निश्चित ही आपको मिल पाएगी। चलिए बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो लव लाइफ कहती है कि पारिवारिक और व्यवसायिक जीवन में बेहतर तालमेल और सामंजस्य बना रहेगा। प्रेम संबंधों में मर्यादाओं का अवश्य ध्यान रखिएगा। आज किसी नए व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है, शादी के मामले में बात भी बन सकती है। जब तक रिश्तों में पारदर्शिता नहीं आएगी तब तक उनमें गहराई भी नहीं आ पाएगी। इसलिए जो है एक दूसरे से बातें हमेशा शेयर कीजिएगा, एक दूसरे पर भरोसा करें तो आपकी जो लाइफ है वो बहुत ही सुंदर बन जाएगी। रिश्तों में कोई कमी नहीं है, केवल अपनी सोच को बदलिए तो सब कुछ ठीक होता नजर आएगा आपको खुद ही। प्रेम प्रसंगों में अपना समय फिजूल ज़ाया मत कीजिएगा। अगर आप सीरियस हैं तो मैं हमेशा कहती हूँ कि फ्लर्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे जो है अपयश मिलने की आज संभावना भी बन रही है। घर परिवार को सबसे पहले प्राथमिकता देने से वातावरण जो है घर का वो बहुत ही खुशनुमा और सुख में बनता नजर आएगा आपको। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के स्वास्थ्य के बारे में। तो स्वास्थ्य कहता है कि मौसम के बदलाव के रिलेटेड शारीरिक कष्ट हो सकता है, लापरवाही मत बरतिएगा, बल्कि अपना इलाज कीजिए। स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा, अपने खान पान और एक्सरसाइज की सतह कोई लापरवाही मत बरतिएगा। पुराने रोग से मुक्ति मिलती नजर आ रही है। आप में से कुछ लोगों को आज पेट से रिलेटेड परेशानी हो सकती है।
अगर आप देर रात तक खाना खाएंगे और खाना खाकर कुछ ही देर में सो जाएंगे तो इससे आपको पेट में खराबी मिलती नज़र आएगी। और हाँ, जंक और ऑयली फूड से भी आपको परहेज़ करना इम्पॉर्टेंट है, तो ये आप ज़रूर कीजिएगा। बाकी लोगों का स्वास्थ्य ठीक रहेगा, लेकिन एक्सरसाइज करना मत भूलिएगा, क्योंकि एक्सरसाइज से जो है आपकी दिनचर्या बहुत ही बढ़िया बनती है। और हाँ, उचित डाइट अवश्य लेते रहिएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको जो है किसी गाय को जो है गुड़ या फिर रोटी खिलानी चाहिए। इसी के साथ ही अगर आप जो हैं कबूतरों को दाना डालते हैं, चिड़ियों वगैरह को दाना डालते हैं, तो वो भी बहुत ही बढ़िया नज़र आ रहा है। अगर साथ ही में अगर आप कोई गुप्त रूप से दान करते हैं किसी भी ज़रूरतमंद व्यक्ति को, तो वो भी सोने पे सुहागे का काम कर सकता है, यानी कि आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं इसी प्रकार से सुलझती नज़र आएगी। लेकिन याद रखिए, निस्वार्थ होकर हर काम कीजिए, निश्चित ही भगवान आपकी मदद अवश्य करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।